लगातार तीन दिनों से हो रही भारी बारिश के वज़े से गुजरात के कई हिस्सों में जन जीवन अस्त व्यस्त हो चुका है आज भी सौराश्ट और दक्षणी गुजरात के लिए भारी बारिश का एलर्ट है रेड एलर्ट जारी हुआ है मौसम भाग में गुजरात में अगले दो दिनों तक हैवी रेन की आशंका जताई है इदर सूरत में 24 गंटे में 9.5 इंच बारिश हो गई जिसके बाद सडकों पर हर तरफ दरिया सा बहतावा दिखाए दिया दुम्भाल में 150 घरों में खाड़ी का पानी भर चुका है तो निचले अलाकों में 500 परिवार बारिश के पानी से प्रभावित हुए है पलसाना में पानी में फसे 7 लोगों को रिस्क्यू किया गया और ये जो तस्वीरे आप देख रहे हैं इसमें भैसे जो है वो पानी के तेज़ धारे में बहती चली जा रही हैं लोग उनको बचाने की कोशिश में दोड़ रहे हैं कि किसी सूर्थ से उनको बचाय जा लेकिन पानी का बहाव इतना तेज है कि वो इस पानी में बहती वी चली जा रहे है इदर गुजरात के दौरका में जर जर मकान ढहने से उसके मलबे में दबने के वज़े से तीन लोगों की जान चली गई हादसे के वक्त घर में कुल छे लोग थे खबर मिलते ही इंडियारेफ की टीम मौके पर पहुँची रेस्क्यू का काम शुरू हुआ लेकिन पाँच घंटे की मशक्कत के बाद तीन लोगों को तो बचा लिया गया लेकिन तीन लोगों की जिन्दगी बचाई नहीं जा सकी तीन मन्जिला ये अमारत थी जो बारिश के वज़े से ढ़े गई और इसके मल्बे में दबने के वज़े से तीन लोगों की जान चली गई आप देख रहे हैं इंडियारिफ की टीम मौके पर रेस्क्यू के काम में लगी लिए तीन लोगों को जिन्दा बचा लिया गया लेकिन तीन लोगों की जिन्दगी नहीं बचाई जा सकी ऐसे किसी भी हादसे के वक्त एक एक लम्हा कीमती होता है और बारिश के मौसम में रेस्क्यू के काम में अलग तरह की परिशानिया आ रही होती है अलग तरह की अर्चने आ रही होती हैं जैसे भी की मदद से जब तक मलबा हटाया जा सका तब तक तीन लोगों की जाने जली गए थी लेकिन तीन लोगों की जिन्दगी बचा ली गए पर सिविल पिर्शासन दौारा सूजना मिलती है हमारी टीम इंसिडेंट साइट पहुचती है और रेस्की ओप्स श्टार्ट करती है यह रेस्की ओप्रेशन लगबग 5-6 घंटे चला जिसमें हमने तीन बिक्टिम निकाल लिए है आस्मान से बर सियाफत मुश्कल में गुजराट पानी पानी सूरत दक्षण गुजराट में पिगड़े हाला वारका पर ओंसून की मार भारी बारिश्ट से गिरे मकान मौनसून की डरावनी रफतार का कहर पश्चिम भारत पर बरपा है पहरे महराश्टर के बाद अब गुजरात में भारी बारिश ने तबाही मचाई है पूरे सौराश्टर में बारिश से हाल बेहाल है तो द्वारका में लगातार तीन दिन से हो रही बारिश के बाद एक तीन मंजिला मकान ठह गया द्वारका के खंबालिया में हुई साथसे की बात का वीडियो भी सामने आ गया है जिसमें मकान का आदा घंड है अब भी हावा में डोर रहा है द्वारका में बारिश से हाल बेहाल है तो सबसे ज़ादा तबाही सूरत में हुई है यह 24 घंटे में साड़े 9 इंच पानी बरसने से जगे जगे जल भराव जल जमाव के हालाथ है सड़कें दरिया बन चुकी है लोगों के घरों में पानी घुश चुका है तो दुम्हाल के 150 घरों में खाड़ी का पानी भरने से मुसीबत और बड़ी हो गई है कम से कम 50 परिवान प्रभावित है सूरत की सड़कों पर फिसे गाड़ी कड़ी मशक्कत के बाद निकाली गई लेकिन सूरत की कई सड़कों पर घुट्टे तक पानी भरने से वहन चालकों को कफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है गाड़िया पानी में फिसकर बंद हो गई है तीन दिनों से जारी जल भराव के करण बाजार बंद होने से लोगों को खाने पीने का सामान नहीं मिल रहा है आदमी डूब जाता है दक्षण गुजरात में आसमान से बरस्ती आफ़त के बीच सूरत जिले के पलसाना तालूका का बालेश और गाउं भारी बारिश के कारण दो दिनों से टापू बना हुआ है लगातार बारिश के कारण बलेश और गाउं की 32 गंगा खाडी उफान पर है जिसके कारण बलेश और गाउं की टंक की फालिया में खाडी बार्ड का पानी लोगों के घरों में घुज गया है और लोगों का संपक मुख्य मार्क से तूट गया है पलसाना में सहलाब के बीच फसे 60 लोगों को पलसाना पुलिस, बार्डोली फायर टीम और स्थानी लोगों ने रेस्क्यू करके उची जगहों पर पहुचाया सौराष्ट और दक्षन गुजरात में आज भी बारिश का रेड अलर्ट है, जिसके बाद स्कूलों में छुटिया कर दी गई है भारी बारिश के करण कच्छ के नक्तराणा में बाड के हाला थे, नक्तराणा की जदतर नदिया उफान पर है नाना, अंगिया और बिग अंगिया गाओं के बीच बहने वाली, भूखी नदी से दोनों गाओं को जोड़ने वाली पूरी सटक बह गई है इसके लावा, जमजोदपुर के सौगदी बाद में भी दरार आ गई है वहीं बाड का एक खतरनाक वीडियो सामने आया है, जिसमें भेंसे पानी में बहती दिखाई दे रही है दक्षण गुजरात और स्वराष्ट में बाड बारिश से हाल बेहाल है पिछले कई दिनों से हमारे गुदरात राजी में भारी बारिश का मौसम चल रहा है लेकिन उसमें से दान्ट दिस्टिक बहुत बारिश की संभावनाव में आता है लेकिन कुछ इतना सरेरास एवरेज बारिश नहीं हो रही थी जो कल से शुरू हुआ है हमारे दान्ट दिस्टिक में कल से बारिश लगाता है शुरू हुआ है पर दिश्टिक में दो वटरफोल है एक वगई में गीरा दोदे और इस शुबीर तालुका में जो गिरमाल दोदे दोणों एक्टिव हो गए 26 गड मध्यप्रदेश, महराष्टर, गुजरात, तेलंगाना, तटिय करनाट और दक्षण राजस्थान में आज भी मध्यम से भारी बारिश का शंका है